हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to the Xtra Classes. आज हम Computercommunicationandnetwork के अंदर network topology वाला नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। इसके अंदर है कि कंप्यूटर को आपस में जोड़ने तथा उनमें डाटा फ्लो की विधि टोपोलॉजी कहलाती है। जहाँ पर हम ये टॉपिक की जो चर्चा कर रहे हैं या रीडिंग कर रहे हैं, उसके अंदर ही इसके बारे में बताया कि टोपोलॉजी आखिर होती क्या है। तो ध्यान से देखिए, कंप्यूटरों को आपस में जोड़ने तथा उनमें डाटा फ्लो की विधि को क्या कहते हैं, टोपोलॉजी कहते हैं। नेटवर्क के विभिन्न नोड किस प्रकार एक दूसरे से जुड़े हैं और कैसे एक दूसरे के साथ communication स्थापित करते हैं, यह network topology ही निर्धारित करता है। टोपोलॉजी नेटवर्क की आकृति या लेआउट को कहा जाता है। किसी कंप्यूटर नेटवर्क में कंप्यूटरों को आपस में जोड़ने के तरीके को network topology कहते हैं। भाई किस तरह से ये कंप्यूटर नेटवर्क में जो कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं उसको क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, network topology कह रहे हैं, जो कि हमारा चैप्टर है। किसी टोपोलॉजी में जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर को नोड या लिंक स्टेशन कहते हैं। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको देखते जाइए। किसी टोपोलॉजी में जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर को नोड या लिंक स्टेशन कहते हैं। टोपोलॉजी किसी नेटवर्क में कंप्यूटर के ज्यामितीय व्यवस्था या ज्योमेट्रिक अरेंजमेंट को कहते हैं। सिंपल शब्दों में कहें तो नेटवर्क में कंप्यूटर, सर्वर, केबल का अरेंजमेंट किस तरह से किया गया है network topology कहलाता है। बहुत सिंपल लैंग्वेज में है। टोपोलॉजी से ही यह निर्धारित होता है कि नोड्स के मध्य datacommunication या डाटा संचरण के लिए कौन-कौन से पाथ या रास्ते उपलब्ध हैं। टोपोलॉजी दो टाइप्स की होती है इसके अंदर, फिजिकल टोपोलॉजी और लॉजिकल टोपोलॉजी। फिजिकल टोपोलॉजी में क्या है कि इस प्रकार की टोपोलॉजी के अंदर किसी भी प्रकार के फिजिकल स्ट्रक्चर का उल्लेख किया जाता है। लॉजिकल टोपोलॉजी किसी नेटवर्क पर डाटा एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक कैसे ट्रांसफ़र होता है लॉजिकल टोपोलॉजी में आता है। Types of network topology. तो network topology के क्या प्रकार हैं? पहले तो सिर्फ टोपोलॉजी था कि फिजिकल और लॉजिकल टोपोलॉजी, अब है network topology के क्या टाइप्स हैं उसके अंदर हम पढ़ेंगे। इसके अंदर है, पहला है बस टोपोलॉजी, दूसरा है रिंग टोपोलॉजी, और उसी तरह से इसके अंदर star topology, star topology है। उसके अलावा इसके अंदर है ट्री टोपोलॉजी, उसके अलावा है इसके अंदर मैश टोपोलॉजी। ये पांच टाइप्स के इसके अंदर network topology दी गई है। आज हम पढ़ते हैं इसके अंदर बस टोपोलॉजी और रिंग टोपोलॉजी। देखिए इसके अंदर बस टोपोलॉजी में क्या दिया हुआ है। इस टोपोलॉजी में सभी कंप्यूटर और कंप्यूटर डिवाइसेस एक ही बैक केबल से जुड़े होते हैं जो सामान्यतः कोएक्सियल केबल होती है। इसी केबल से सभी डिवाइसेस इंफॉर्मेशन को शेयर करती हैं और इस केबल के दोनों सिरों पर टर्मिनेटर लगे होते हैं। इसमें प्रत्येक कंप्यूटर और डिवाइस एक एनआईसी, इसकी फुल फॉर्म देखिए, एनआईसी नेटवर्क इंटरफेस कार्ड द्वारा नेटवर्क से जुड़ा होता है। इसमें प्रत्येक कंप्यूटर और डिवाइस एक एनआईसी द्वारा नेटवर्क से जुड़ा होता है जो कि है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड।
प्रत्येक डिवाइस की एनआईसी का एक यूनिक एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस होता है। बस टोपोलॉजी में जब किसी डिवाइस से इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है तो वह इंफॉर्मेशन नेटवर्क में कनेक्टेड सभी डिवाइसेस पर जाती है। क्या कहा है इसने कि बस टोपोलॉजी में जब किसी डिवाइस से इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है तो वह इंफॉर्मेशन नेटवर्क में कनेक्टेड सभी डिवाइसेस पर जाती है और डिवाइस के एनआईसी का डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन एड्रेस चेक होता है। डेस्टिनेशन एड्रेस चेक होता है जिस डिवाइस का डेस्टिनेशन एड्रेस एड्रेस मैच हो जाता है, डाटा या इन्फॉर्मेशन उसी डिवाइस को सेंड कर दी जाती है। मतलब इनका पहले मैच होता है डेस्टिनेशन एड्रेस किसी भी डिवाइस का, जिसमें हम इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, फिर उसी के बाद मैच होने के बाद डाटा इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है। बाकी पैकेट्स टर्मिनेटर द्वारा टर्मिनेट कर दिए जाते हैं। जो भी यूज़फुल नहीं है, जो कि अनयूज्ड हैं, उनको ये टर्मिनेटर द्वारा क्या करते हैं, टर्मिनेटर कर दे, टर्मिनेट कर देते हैं। ये है वर्क स्टेशन, ये है R A I D drive, ये सर्वर्स जुड़े हुए हैं और ये हब है एक तरह से। और ये है desktop PC, desktop PC, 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 इतने तरह के पीसी लगे हुए हैं जो कि हब के द्वारा सर्वर से जुड़े हुए हैं, रेड ड्राइव से जुड़े हुए हैं और वर्क स्टेशन में वर्क कर रहे हैं। उसके अलावा दे रखा है कि बस और लीनियर टोपोलॉजी सबसे सरल प्रकार की टोपोलॉजी है। सबसे सरल प्रकार की टोपोलॉजी पांचों के अंदर कौन कौन सी है, पांच कौन कौन सी है पहले उसको देख लेते हैं। बस है, रिंग टोपोलॉजी है, उसके अलावा star topology है, ट्री टोपोलॉजी है और मैश टोपोलॉजी है। पांच प्रकार की टोपोलॉजी में बस वाली जो है वो सबसे सरल प्रकार, सिंपल प्रकार की टोपोलॉजी है। इसमें डाटा संचरण के लिए प्रत्येक कनेक्टेड डिवाइस का ऑन होना ज़रूरी नहीं होता है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि हर डिवाइस ही ज़रूरी हो, किसी एक डिवाइस के ख़राब हो जाने पर भी शेष नेटवर्क कार्य करता रहता है। ये तो हो गई इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब हम पढ़ेंगे इसके लाभ क्या हैं, एडवांटेजेस क्या है बस टोपोलॉजी के। बस टोपोलॉजी में केबल की आवश्यकता अन्य network topology की तुलना में कम है, इसकी आवश्यकता कम है। और किसकी आवश्यकता कम है, केबल की आवश्यकता कम है, इसलिए खर्च भी कम पड़ता है। नया नोड या डिवाइस को बस में कहीं भी जोड़ा जा सकता है। L A N local area network में मुख्यतः इसी टोपोलॉजी का प्रयोग होता है। मुख्यतः किसका प्रयोग होता है लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर, बस वाली टोपोलॉजी का। बस टोपोलॉजी में सामान्यतः ईथरनेट प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है। अब प्रोटोकॉल कौन सा प्रयोग किया जाता है, ईथरनेट वाला। और किसी एक डिवाइस या कंप्यूटर नेटवर्क में त्रुटि या खराबी होने पर पूरा नेटवर्क प्रभावित नहीं होता। ये सबसे इंपॉर्टेंस है इसकी, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस है, एडवांटेज है इसका बस टोपोलॉजी का। उसके अलावा इसके कुछ नुकसान भी हैं। हर सिक्के के दो पहलू होते हैं कि एक तरफ तो नुकसान है और एक तरफ फ़ायदा है। तो फ़ायदा हमने पढ़ लिया, इसके लाभ क्या क्या हैं, अब नुकसान पढ़ेंगे। मुख्य केबल ख़राब होने पर पूरा नेटवर्क फेल हो जाता है। जो मेन केबल है अगर वो ख़राब हो गई तो पूरा नेटवर्क फेल हो जाता है। उसमें कहा क्या कहा था कि जो नेटवर्क के अंदर अगर कोई एक डिवाइस अगर ख़राब होती है तो मेन केबल की बात नहीं करती, पहले पहले कहा था सिर्फ एक डिवाइस अगर पूरे उसके अंदर नेटवर्क में ख़राब हो जाए तब प्रभावित नहीं होता, लेकिन अगर मुख्य केबल ही ख़राब हो जाए तो पूरा नेटवर्क फेल हो जाता है। ये इसके डिसएडवांटेज है।
बस टोपोलॉजी में नेटवर्क का कंट्रोल सेंट्रलाइज्ड नहीं होता, अतः कहीं भी कोई भी खराबी आ जाने पर उसे ढूंढना मुश्किल हो जाता है। इसके अंदर क्या होता है कि नेटवर्क का कंट्रोल जो सेंट्रलाइज्ड नहीं होता है, इसलिए कहीं भी कोई खराबी आ जाए तो ईजीली उसको ढूंढ नहीं पाते हैं। नेक्स्ट है रिंग और सर्कुलर टोपोलॉजी। रिंग टोपोलॉजी में सभी नोड्स या डिवाइसेज रिंग और लूप में जुड़े होते हैं और इस नोड्स इन नोड्स को परस्पर जोड़ने के लिए ट्विस्टेड पेयर, कोएक्सियल केबल और ऑप्टिकल फाइबर केबल का प्रयोग किया जाता है, जबकि उसमें कोई केबल का यूज़ में नहीं लिया जा रहा था। और बस टोपोलॉजी के अंत दो अंत बिंदुओं को मिलाने पर रिंग टोपोलॉजी बनती है कि दो अंत बिंदुओं को, जैसे एक पॉइंट यहाँ पर है, एक पॉइंट यहाँ पर, दोनों को मिलाने पर क्या बनता है, एक रिंग टोपोलॉजी बनती है। ये देखिए इस तरह से ये एक रिंग स्ट्रक्चर में आपस में जुड़े हुए होते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क आपस में जुड़े होते हैं। इसके अंदर जो मैसेज का फ्लो होता है वो इस तरह से होता है। इसके अंदर कहा गया है कि इसमें प्रत्येक डिवाइस अपने समीपवर्ती दो नोड्स या डिवाइसेस से जुड़ी होती है, इसलिए हर डिवाइस में दो एनआईसी कार्ड लगे होते हैं। ठीक है, उसमें तो एक था और इसमें दो एनआईसी कार्ड लगे हुए होते हैं। एनआईसी कार्ड क्या थे इसके अंदर, हमारे पास नेटवर्क इंटरफेस कार्ड इसका फुल फॉर्म है। और प्रत्येक डिवाइस या नोड अपने निकटवर्ती डिवाइस से डाटा प्राप्त करता है, अगर वह डाटा इसके लिए है तो उपयोग में लेता है, अन्यथा उस डाटा को आगे कनेक्टेड डिवाइसेस के पास भेज देता है। इसमें प्रत्येक डिवाइस या नोड पर एक रिपीटर लगा होता है जो सिग्नल्स या डाटा को पुनः एक्टिव बनाकर आगे वाले डिवाइस के पास भेज देता है। इस टोपोलॉजी में डाटा का फ्लो एक बार में एक ही डायरेक्शन में होता है। अब इसके लाभ क्या-क्या हैं? यह टोपोलॉजी नेटवर्क की बड़ी मात्रा को संभाल सकती है और ring topology computer peer to peer network के लिए अधिक उपयोग में लिया जाता है। क्या कहा है कि नेटवर्क की बड़ी मात्रा को संभाल सकती है और पीयर टू पीयर यानी कि पास से पास, मतलब ग्रुप से ग्रुप के अंदर नेटवर्क के अंदर अधिक उपयोग में लिया जाता है। और ये टोपो टोपोलॉजी बहुत ही रिलायबल यानी विश्वसनीय है और नेटवर्क में अच्छी स्पीड प्रदान करती है। ये तो हो गए इसके लाभ क्या-क्या हैं। अब है हमारे पास इसके नुकसान क्या-क्या हैं कि रिंग टोपोलॉजी में किसी डिवाइस या नोड को हटाकर बदलने पर पूरा नेटवर्क डिस्टर्ब हो जाता है। अगर कोई सा भी नोड हम इसमें हटा दें या डिवाइस हटा दें तो पूरा नेटवर्क डिस्टर्ब हो जाता है और एक डिवाइस ख़राब होने पर सारा नेटवर्क फेल हो जाता है और इसको चलाने में जटिल सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। लेकिन जो बस टोपोलॉजी था उसमें अगर एक नेटवर्क ख़राब हो जाता था बीच में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता था और उसके अंदर ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं आती थी इस तरह से। और दूसरी बात इसके अंदर जस्ट ऑपोजिट है कि एक डिवाइस अगर ख़राब हो जाए तो पूरा नेटवर्क फेल हो जाता है, जबकि उसके अंदर अगर मुख्य केबल ख़राब हो तभी पूरा नेटवर्क फेल होता था। तो इस तरह से आज हमने बस टोपोलॉजी और रिंग टोपोलॉजी के बारे में पढ़ा। अब आगे हम स्टार ट्री और मैश टोपोलॉजी नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। Thank you so much.